सबसे प्योरिटी है आपका स्टोमिक, उसको आप फाइबर डाइट मतलब फ्रूट, सब्जियाँ, दही। हकीम लुकमान कहते हैं कि मुझे समझ नहीं आती वो लोग की डेथ कैसे हो जाती जो डेली वेजेस पे दही का इस्तेमाल करते हैं। हम हम लेम एक्सक्यूज़ करते हैं, यार दही मैं नहीं खा सकता। क्यों नहीं खा सकता? मुझे वो डाइजेस्ट नहीं होती। और भाई डाइजेस्ट तो दही ने करना है। तो मतलब है हमारी लाइफ स्केड्यूल में जब तक नेचुरल ऑर्गेनिक चीज़ें एंटर नहीं करेंगे तो ठीक नहीं हो सकते। दूसरे नंबर पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे अब चे वाली चीज़ें हैं, चीनी, चिकनाई, चावल, चाय, ये आपके लिए नुकसानदेह है। जब तक ये नहीं छोड़ेंगे आपकी अच्छी सेहत नहीं होगी। चूँकि चीनी बेसिकली ऑस्टियोपोरोसिस है। अभी मैं कुछ अर्से पहले अभी नेशनल गेम्स खेलने गया था क्वेटा, तो उधर मतलब है मेरे कोई सेवेंटी एटी पेशेंट मैंने चेक पठान, आप यकीन करें हर दूसरे बंदे में कैल्शियम डेफिशिएंसी थी। वो हर बंदे के दूसरे का मतलब स्पाइन का इशू था, सर्वाइकल का इशू था, मतलब इनका पूरी बॉडी पेन थे। क्या थे कि वो चाय पीते, चाय में मीठा बहुत होता था। अभी भी इवन कि हमारे मुल्तान में बेशुमार पठानों के होटल बने हैं बड़े शौक से, बट उसमें देखें मीठा बहुत ज़्यादा होता है। ये मतलब है कि एक तो हमें कैल्शियम नहीं है ही नहीं, दूध हमें कोई मिलता नहीं है। दूसरे नंबर पे जो बॉडी में जो कैल्शियम है वो सारा कैल किल होता है। एक सौ नौ बीमार होती है कैल्शियम डेफिशिएंसी से। तो इसलिए कोशिश करें कि दूध जो है वो गर्म पिए, जब बजाय आप खाली दूध चलें, केले का खजूर का मिल्क शेक लाजमी इस्तेमाल करें और एक्सरसाइज प्योरिटी पे रखें। अगर आपने स्ट्रेस से अगर अपना बजाय वो पैसा आप डॉक्टर्स को दें, आप हेल्दी डाइट पे इस्तेमाल करें ताकि आपकी सेहत अच्छी हो आपकी।
आपने इतना कुछ बता दिया, मैं उम्मीद करती हूँ कि जो लोग सुन रहे हैं वो ज़रूर उस पर अमल करें, क्योंकि ये चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। अच्छा खाना ऑर्गेनिक जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, अभी तो मेहमान घर पर आए हैं तो भाई से पिज़्ज़ा ऑर्डर हो जाता है, बर्गर ऑर्डर हो जाता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ, मुझे यकीन है कि डॉक्टर साहब की बातें सुनेंगे और लोग इस अमल भी करेंगे। फिर आप मुझे ये बताइएगा कि डिप्रेशन और एंजाइटी को मिक्स कर दिया जाता है बहुत बार, तो इसमें कोई फ़र्क है?
इसमें बहुत मेजर फ़र्क है। जैसे मैंने अभी शुरू में बात की कि डिप्रेशन जो है वो एक माजी की बीमारी है, वो है जिस पे इंसान माजी में स्टक हो जाता है। एंजाइटी से बिल्कुल डिफरेंट होती है, ये वो बीमारी है जो आपको आने वाले वक्त के लिए परेशान कर रही है, जो आपको आने क्या भी दो मिनट बाद क्या होने वाला है। जैसे अभी डॉक्टर साहब ने एक एग्जांपल भी दी कि जिस पेशेंट को वेंट पे मतलब जो पेशेंट गया और उसकी डेथ हुई है, और उसकी वजह भी उसकी एंजाइटी थी, उसकी एंजाइटी का बढ़ जाना था। क्यों? क्योंकि उसको ये चीज़ थी कि वो ये बात भूल चुका था कि मेरे भी रिज़ल्ट आने, लेकिन उसने अपने दिमाग में रिज़ल्ट बना लिया था कि मैं बीमार हूँ और मुझे ये चीज़ हो गई है और अब मैं ठीक नहीं हो सकता। जब इंसान किसी आ, किसी भी प्रॉब्लम को लेकर उस पर इतना स्टक हो जाए कि वो उसी सोल्यूशन की तरफ ना देख सके, तो वहाँ वो एंजाइटी का शिकार होना शुरू हो जाता है, यानी कि वो दिल बर्दाश्ता हो गया, उसने छोड़ दिया कि मैं कुछ नहीं कर सकता। डिप्रेशन में एक बहुत जेन्युइन जो आपको थॉट्स आती हैं वो ये आती है कि आप दुनिया की हर चीज़ से नाकाम हो चुके होते हैं, आपको लगता है कि अब मेरे लिए दुनिया बिल्कुल ख़त्म हो गई है, अब एक ही रास्ता और वो है मैं ख़ुदकुशी कर लूँ। एनजाइटी में ये चीज़ होती है कि आपको ज़िंदगी जीने का दिल तो करता है, लेकिन आपको लगता है कि अब मैं अगर जीने शुरू हुआ ना तो फिर कोई मुसीबत आ जाएगी, इसलिए आप ज़िंदगी नहीं जीते। डिप्रेशन के पेशेंट्स में कभी ये उम्मीद नहीं आएगी कि मैंने ज़िंदगी जीनी है, कहेंगे नहीं बस अब ज़िंदगी ख़त्म, अब सिर्फ सुसाइड ही इसका हल है। जबकि डिप्रेशन के पेशेंट्स के लिए ये जो सॉरी एनजाइटी के पेशेंट्स होते हैं उनमें ये होता है कि उम्मीद तो जागती है, लेकिन वो ये डर रखते हैं कि नहीं अगर मैं ज़िंदगी जीना शुरू कर दी, इस मसले का हल निकल आया, लो फिर तो मसाइल ही ख़त्म। और एनजाइटी के पेशेंट तो इस तरह के भी होते हैं, हमारे पास बहुत सारे कुछ ऐसे पेशेंट्स भी आते हैं, आप यकीन नहीं करेंगे उनको कोई टेंशन नहीं होती, और कोई ये बात की टेंशन होती है कि मेरी ज़िंदगी में कोई टेंशन नहीं है, मतलब पैसा है हमारे पास, हर चीज़ है, फिर भी एक सुकून नहीं है। अब वो सुकून ना होना उनकी एनजाइटी है। और हम उनको ये कहते हैं देखिए आपके अंदर सब, आपके पास सब कुछ है, लेकिन क्या है, सिर्फ और सिर्फ आप अपने आप को कैलकुलेट नहीं कर रहे, आप अपने आप को एक समरी नहीं दे रहे, आपने अपनी ज़िंदगी में इतना हर चीज़ को बोझ बना लिया है कि आपकी अपनी ज़िंदगी कहाँ है वो बिल्कुल मुंतशिर है। ये चीज़ सबसे बड़ा फैक्टर है हमारे आजकल के। अगर हम दौर देखें, महंगाई है, हम उसका रोना रोते हैं, हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी जो है तल्ख हकीकतों में जब हम चले जाते हैं, हम उसको भी रोते हैं कि जी ठीक है हमारे साथ बुरा हुआ या हमारे साथ जो कुछ भी हो रहा है ज़्यादती हो रही है, लेकिन आप ये देखो कि कुछ चीज़ों को हम अपने ऊपर खुद से तारी कर रहे हैं, हालांकि उसकी एग्जिस्टेंस नहीं है हमारी ज़िंदगी में, इतनी इंपॉर्टेंस नहीं रखती वो, लेकिन एक वाक़ये का आपकी ज़िंदगी में हो जाना वो आपको कितने मसाइल की तरफ लेकर जा रहा है, आपने कभी नहीं सोचा। एक इंसान से अगर मैं ये समझती हूँ कि मैं अपना घर चला रही हूँ तो मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं अपने उन तमाम फेजेस को देखूँ जो जिनसे मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकूँ, मेंटली, फिजिकली और इमोशनली। मैं हमेशा बताती हूँ कि आपके भी तीन चीज़ें इस पर काम करना बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को फिजिकली इतना फिट करें। डॉक्टर साहब ने एक्सरसाइजेज बताई, डाइट्स बताई, वेल एंड गुड कि ये चीज़ें हम लोग इससे बहुत दूर भाग चुके हैं, कहीं ख़त्म कर चुके हैं। डाइट्स में हमारे पास क्या है, खाने को पकाने को दिल नहीं कर रहा, उधर से पिज़्ज़ा ऑर्डर कर दो, उधर से कोई और चीज़ ऑर्डर कर दो, छोड़ो यार आज दिल नहीं कर रहा, हम कुछ भी नहीं खाते। मतलब अगर भूख है तो नहीं नहीं काम इंपॉर्टेंट है, पहले काम करते हैं बाद में खाएंगे, तो वो सारा टाइम हमारा खाने का गुजर गया। हमने अपने आप को फिजिकली अनफिट कर लिया बिल्कुल। हम हमारे पोस्चर्स देख लें, हम लेट के मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, हम किसी करवट हैं, हमें यही नहीं पता कि हम जो है ना किस करवट पे क्या काम कर रहे हैं, और हमारे बैठने का पोस्चर बहुत ख़राब हो चुका है, रूटीन हमारी जो है ना बहुत डिस्टर्ब हो गई है, जिसकी वजह से हमें फ़िज़िकल बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। मेंटल प्रॉब्लम्स ये होती हैं कि हम स्टक हो जाते हैं किसी एक काम पर। अगर हमने चार काम बांटे हुए हैं ना तो हम कहते हैं ये भी कर लें, ये भी कर लें, ये भी कर लें, कभी हम एक काम को प्रॉपर टाइम नहीं देंगे। हम ये नहीं कहेंगे नहीं यार इस काम को मैं पूरा करूँगा फिर मैं नेक्स्ट,
इस चक्कर में कोई भी काम ठीक नहीं हो पाता।
कोई काम।
और मैं दस दफ़ा लोगों को कहती हूँ कि देखें जी, काम का एक स्केड्यूल बना लें। अब आप यहाँ चाय पी रहे हैं, यहाँ मोबाइल भी देख रहे हैं, फिर यहाँ आपको खाना रख दिया, आपने खाना भी खा लिया, यानी आप सारा कुछ एक साथ कर रहे हैं, तो वो जो खाने का असर है वो भी ज़ाया। मोबाइल तो खैर गया ही सो गया, उसे तो डुबो ही दिया।
ये नहीं, ये तो अब ऐसे है कि मैं अपनी नहीं अगर बात करूँ तो खाना खा रही हूँ साथ में मोबाइल तो देखना ही देखना है मैंने।
और आप ये देखिए कि आपकी अटेंशन ना होने की वजह से आपका स्टमक डिस्टर्ब है, आप मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हो गए हैं। लोगों को नींद क्यों नहीं आती? आजकल बड़े कॉमन है। क्यों? क्योंकि हमने अपने दिमाग को ये अलार्म ही नहीं देते कि भाई रात हो गई है, सोना भी है। आपकी स्क्रीन लाइट जो है वो आपकी ब्रेन को अलार्म नहीं दे रही है कि आपने सोना है। उसको तो अंधेरा चाहिए तो उसे ये पता चलेगा। आप यहाँ अगर मैं बिल्कुल अंधेरा कर दूँ तो आपके दिमाग को फ़ौरन पता चलेगा रात हो गई, वो आपको कहेगा चलो सो जाओ। बेशक आपको उस टाइम नींद नहीं आ रही और वक्त नहीं है, लेकिन आपने दिमाग को अलार्म नहीं दिया, तीन तीन बजे तक आप मोबाइल पे लगे हुए हैं, तो आप कैसे सोएंगे? हम यही चीज़ देखते हैं कि भाई आप आपके क्या रूटीन है, क्या आपकी चीज़ें हैं। फिर जज्बाती तौर पे जब जब हम मैं इमोशंस की बात करती हूँ, इट्स रियली ऑफन बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि नहीं यार ये तो कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट। और मेरी मैं अपने अगर साइकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ तो मैं समझती हूँ कि जब आपकी जो ज़िंदगी इमोशन से जुड़ी हुई है ना, जो आप आप जिस इमोशन से जुड़े हुए हैं, अगर वो स्टेबल नहीं है तो कुछ स्टेबल नहीं है। आप एक काम कर रहे हैं ना, आप पैसे के लिए कोई काम कर रहे हैं तो आपके इमोशंस जुड़े हुए हैं कि आपको हैप्पीनेस मिलेगी, उसके बाद आपको रिगार्ड होगा, आपको पैसे मिलेंगे। और अगर आपकी वो हैप्पीनेस जो है वो कन्वर्ट हो जाएगी आपकी सैडनेस में और आप अपना काम पूरा नहीं कर पाओगे तो आप, और आपको पैसे नहीं मिले तो आपको कहोगे मैंने काम तो किया था लेकिन मुझे पैसे नहीं मिले। बिहाइंड रीज़न नहीं देखोगे कि मैं तो काम माशाल्लाह से मैं दो घंटे का टास्क किया था, मैंने छः घंटे में पूरा किया। मेजर फैक्टर्स हैं हमारी ज़िंदगी में। हमारी ज़िंदगी में कभी हम कोई गलत लाव, जैसे आजकल के दौर में आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा जो है कॉमन चीज़ है ब्रेकअप्स हो जाना, छोटी छोटी उम्र में प्यार हो जाना। अब ये वो फैक्टर्स हैं जिनको लेकर मैं ये समझती हूँ हमारी ज़िंदगी में सिर्फ मायूसी आ सकती है, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में अपने जज्बात के साथ खुद खेलते हैं।
लेकिन ये ब्रेक ब्रेकअप वाली आपने बात की तो ये आपको लगता नहीं है कि ये अब जैसे फोर्टीन फिफ्टीन इससे भी पहले की एज में जब इस तरह की ये जो रिलेशन है तो कहीं ना कहीं इसमें एक स्ट्रॉन्ग आपका माइंड बनाने में वालदैन का आपका या आपकी इर्द गिर्द के लोगों का किरदार होता है इसमें।
ये चीज़ है।
जैसे हम लोग थे अब फोर्टीन फिफ्टीन ईयर्स में हम तो पढ़ रहे थे ना, हमारे माइंड में या जब हम इस एज में थे तो नहीं, लेकिन अगर अब की बात करें तो अब ऐसा हो।
गलत तरबियत जो है हमारे बच्चों में डेवलप हो रही है कि आज छः साल के बच्चे, सात साल के बच्चे को ये भी चीज़ें पता हैं कि मेरी मदर को क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अगर एक न्यू न्यू बॉर्न बेबी है तो न्यू बॉर्न बेबी कैसे हुआ, हमें इन चीज़ों का नहीं इल्म था।
एग्जैक्टली।
हमारे कुछ अवेयरनेसेस ये भी हैं। मैं यहाँ पर अपने हम पेरेंट्स को हमेशा कसूरवार ठहराती हूँ। क्यों? क्योंकि वो बच्चों को एजुकेशन देने की बजाय वो बच्चों को गलत जो है प्रैक्टिकल एक सिनेरियो दे रहे हैं। अब हमारा मोबाइल हम उसको कसूरवार ठहराते हैं, लेकिन मैं नहीं ठहराती, क्यों? उसका इस्तेमाल हमने देना है ना बच्चे को। आपने मोबाइल पकड़ा के अपनी जान छुड़वा लिया, आपने ये नहीं देखा बच्चा देख क्या रहा है, आपने ये भी नहीं देखा कि आपने उसको वो छः साल सात साल की उम्र में आपने कहा नहीं मेरा बच्चा ऐसा से कमती का शिकार ना हो जाए तो मैं उसको टैब लेकर दे दूँ, लेकिन आप उसको फैशन दे रहे हो, फैशन को अडॉप्ट करने की तमीज़ भी दो ना। आप उसको ये भी बताओ बेटा क्या क्या है जो आपने देखना है, क्या क्या नहीं देखना।
ये चीज़ भी वालिदैन ने ही बतानी होती है कि आपने क्या यूज़ करना है। अगर उसको टैब न होने की वजह से एहसास कमतरी हो रही है तो कुछ ऐसी चीज़ भी होगी जो कि अच्छी होगी और वो उसके पास होगी, तो
देखो ना, हम हम अपने दौर में पढ़े हैं, हमारे अम्मा अब्बा ने हम मैं मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं बीएस कर रही थी तो बीएस के तीसरे चौथे सेमेस्टर में जाके मेरे अब्बा ने मुझे मोबाइल लेके दिया था। तब तक उन्होंने कहा था बेटा तुम्हें मोबाइल नहीं मिलेगा अगर तुम्हारी प्रोग्रेस अच्छी नहीं होगी। हम बच्चे को रिवॉर्ड क्या दे रहे हैं? हमने उसको एक जिसे कहते हैं, मैं इसको कहती हूँ एक्चुअली ये एक रीइंफोर्समेंट है। आप रीइंफोर्स क्या कर रहे हो बच्चे को? उसको तो पता है कि मैंने जो है ना पढ़ना पढ़ना कुछ नहीं है, मैं यहाँ ज़िद करूँगा, दो चार दफ़ा एड़िया रगड़ूंगा और आंसू बहाऊंगा, मुझे मेरी चीज़ मिल जाएगी, क्योंकि अम्मा अब्बा ने तो जान छुड़वानी है। तो यहाँ ये क्लासिकल कंडीशनिंग सही नहीं है। हम बहुत बह गए हैं मोहब्बत की लहर में। <laughs> हमारे अम्मा अब्बा बड़े अच्छे थे, जो वो है ना छित्रोल प्रोग्राम करते थे ना, मैं वो कहती हूँ वो बेसिकली बेशक हमारे आ, बहुत ज़्यादा मेंटली तौर पे हमें हर्ट करती हैं वो चीज़ें, लेकिन किसी हद तक वो हमारे बच्चों को बच्चों की सलाह के लिए बहुत ज़रूरी है। बच्चे को इतना ज़रूर सनप किया जाए कि उसको अच्छे बुरे की तमीज़ हो जाए, ताकि हम माशरे में जितनी बढ़ने वाली बीमारियां हैं और जितनी बढ़ने वाली जो ये फ्रस्ट्रेशन है ये ख़त्म हो सके। हमारे माशरे में सिर्फ फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, उस फ्रस्ट्रेशन को ख़त्म करने के लिए हम कुछ नहीं कर रहे। और सॉरी टू से, लेकिन हम लोग ना तालीम भी नहीं दे पा रहे हैं, जो बहुत बेसिक है। हम वो तालीम नहीं दे पा रहे जिसमें बच्चा अच्छे बुरे की तमीज़ सीख सके। हमने ये तो दे दिया कि जी ये लड़का है ये लड़की है और हमेशा यही लड़का लड़की ही शादी करते हैं, लेकिन उसके जो बैकग्राउंड में लड़का जब बड़ा हो गया, लड़की बड़ी हो गई, क्या उसके जो है चेंजेस हैं, लाइफ चेंजेस कौन सी हैं, उसके सेक्सुअल चेंजेस कौन कौन सी हैं, हमने कभी तालीम नहीं दी इसकी। तो मुझे बताएं हमारा मुआशरा डिप्रेशन का शिकार ना हो तो फिर कहाँ जाए?
बिल्कुल ऐसा ही है। डॉक्टर साहब आप ये बताइएगा कि फिजियोथेरेपी में कुछ ऐसा कि टेक्निकल कोई इलाज है जिसके ज़रिए डिप्रेशन को क्योर किया जा सकता है?
देखिए, मैंने पहले बताया कि ऑब्वियसली कि डिप्रेशन का इलाज हंड्रेड एंड वन परसेंट है, चूँकि हमारे पास पेशेंट सारे इसी चीज़ के आते हैं, ठीक है। अब वही चीज़ है कि आप फॉर जैसे अभी बात हो रही है मोबाइल, अब मोबाइल ठीक है डिपेंड आप पे कहता है पॉजिटिव नेगेटिव किस तरह से आपने यूज़ करना है। पॉजिटिव आप इसको यूज़ करते हैं, आप रिलीजियसली और ऐसे आप मतलब इंफॉर्मेटिव चीज़ें आप लोग सर्च करके आप अपना नॉलेज इन्हेंस कर सकते हैं। अगर फजूल जैसे माइंड स्किप होना, डाइवर्ट हो जाना, मतलब आपका फोकस नहीं है, फोकस के जैसे मोबाइल बैठे हैं, आप टिकटॉक देख रहे हैं यार नहीं इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम नहीं या फेसबुक, मतलब एक वक्त में आप पाँच पाँच छः छः ऐप यूज़ करें, फोकस किसी का नहीं है। अब देखेंगे एक मोबाइल एक ऐसी, मैं इसको एडिक्शन है, जैसे एक ए, कोई ड्रग्स एडिक्शन होती है ना, लाइक डेट, ये भी उसी तरीके से है। अब आप देखें इसके साइड इफेक्ट हम क्या है, अब मुसलसल हम बैठे हैं मोबाइल लेके, ये बैठे हैं, अब देखें कि अब मुसलसल काफ़ी देर बैठने की वजह से आपका सर्वाइकल प्रॉब्लम हो जाएगा, जिससे आप गर्दन के मोहरे ख़राब हो जाएंगे। वो सम टाइम क्या होता है, आपका फ्रोजन शोल्डर हो जाएगा, शोल्डर आपका फ्रीज हो जाएगा, स्पेशली वो पेशेंट जो डायबिटीज़ होते हैं उनका मतलब ज़्यादा मूवमेंट ना होने की वजह से। इसी तरह से एल्बो पेन, जिसे आप टेनिस एल्बो बोलते हैं, ये प्रॉब्लम्स होते हैं। इस सब हाथों की ग्रिप होती है, हाथ हमारे वीक ग्रिप, मतलब सिर्फ मोबाइल को ही हम कैरी कर सकते हैं ये। इसके बाद हम मुसलसल बैठने की वजह से हमारे बैकेज का प्रॉब्लम, कमर का दर्द शुरू हो जाता है। फिर समटाइम होने, समटाइम गुजरने के बाद फिर ये कमर से दर्द टांग में चले जाता है। और इससे बढ़ के जब आप मुसलसल ऐसे बैठते हैं, आप जैसे बता रहे हैं कि मेरी आदत है कि मैं मतलब चाय पी रही हूँ, खाना खा रही हूँ, मोबाइल देख रही हूँ। आप देखें जो आपका डाइजेस्ट सिस्टम डाइजेस्टिव प्रॉपर नहीं करेगा, कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल हर दूसरे बंदे को क्यों है, इसी वजह से मुसलसल कुब निकालने की वजह से ही है। अब जहाँ तक है डिप्रेशन से निकालना और निकलना, अब उसकी हम जो सिंपल ऐसे लोग जो डिप्रेशन का शिकार हैं उनको सिंपल से आको प्रेशर पॉइंट्स होते हैं हमारे। अब इसको मैनिपुलेट करने, जस्ट आपने जहाँ आपका थंब है, थंब आप ऐसे ओपन करें, क्लोज करेंगे, अब क्रीज महसूस होगी। अब इसको जस्ट आपने प्रेस करना है, प्रेस कर आपने इसको सर्कलिंग करनी है, मतलब एक से दो मिनट जब आप सर्कलिंग करेंगे, आप आपका माइंड फ़ौरन मतलब जो एक अवे होता है, इधर उधर होता है, वो फ़ौरन आपका फोकस हो जाएगा। इसी इसी तरह से आपको नींद नहीं आ रही, नींद ना आने के साथ आपने क्या लेटे पड़े हैं, आपने आपने बेली बटन, जो बेली बटन है, आप आराम से उसको फिंगर प्रेस करें, आप उसको उसे सर्कलिंग करेंगे, एक तो आपकी एनर्जी लेवल आपका इन्हेंस हो जाएगा, आप में वाइटेलिटी आपकी आ जाएगी है। और दूसरे नंबर पे जो सबसे पहले वो है बेसिकली होती है रिफ्लेक्सोलॉजी। रिफ्लेक्सोलॉजी क्या है आपकी, जैसे हम हम लोग डायग्नोज करते हैं, हम एयरिंग हमारा है, मतलब जितने आपको पंचर आपको प्रेशर पॉइंट्स हमारे एयर के साथ, हम फेस से उनको एनालाइज करते हैं, फेस पे ऑक्यूपंचर कैसे किस तरह से है, हाथ में पूरी एनाटॉमी है, फुट ऑफ सोल के नीचे पूरी एनाटॉमी है। अब इसका सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, सबसे पहले आप अपने हाथों को ऐसे करना, लाइक अ कॉप शेप, आप ऐसे टच करें आराम से इसको, आप उस स्ट्रेस डिप्रेशन से अपने आप को आउट करने के लिए आराम आराम से इसको कम अज़ कम thirty minute clock anti clock move करें। उसके बाद अपने एयर को थोड़ा सा स्ट्रेच करें, आप आप में एकदम आपकी एनर्जी आ जाएगी। इसके बाद अपने हाथ हैं, आप कुछ डिप्रेशन में कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ आप आराम से क्लैपिंग करें, आप फ़ौरन चेंज शाउटिंग करें, क्लैप करें, लॉफ्टर दें, laughter is the best therapy. अब इसके बाद आपने इस आपके पास हेयर ब्रश है, कॉम है, आप इसको रबिंग करें।
रबिंग करने के आपका फ़ौरन आप डिप्रेशन से आप आउट हो जाएंगे। आप मतलब कुछ नहीं कह, आप जो सॉक्स उतारें, जो मतलब ये शूज़ ऑफ करें आप, और आप ऐसे पैदल नंगे पैर चलना शुरू कर दें। आपका अगर घास में चलेंगे एक नेचुरल मसाज थेरेपी आपको मिलेगी, और दूसरा आपके अंदर ख़ुद महसूस करें आपको वाइटेलिटी, इम्यूनिटी, बॉडी रेजिस्टेंस आपकी आएगी। आप मतलब इस डिप्रेशन से अपने आप को निकाल सकते हैं, बजाय इतनी एक्सेसिव मेडिसिन खाएं। मेडिसिन के बाद खाने के बाद क्या होगा, आप सोते रहेंगे, चौबीस घंटे सोते रहेंगे। उसके इश्यूज़ क्या होंगे, constipation, gas trouble, pain management. फिर आपको डिप्रेशन का ट्रीटमेंट चल रहा है, साथ आपको साइकेट्रिस्ट का भी चल रहा है, फिर न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम के न्यूरो वालों के पास जाने पड़ेगा, न्यूरो के पास मेडिसिन के पास जाना पड़ेगा, जब दर्द होंगे आर्थो वाले के पास जाना पड़ेगा, मतलब डॉक्टर्स के उधर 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 आप चलते रहेंगे। बजाय ये चीज़ें आपने अडॉप्ट करें, जिस तरीके से गाइड किए, समझाए, इसी पे अमल करेंगे तो मेरे ख्याल में ज़िंदगी में मेडिसिन ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए बुज़ुर्गों की बातें जो की हुई हैं उसी पे हम अपने मतलब अपने शोल्डर्स पे मतलब बंदूक चलाएं, ना कि दूसरे बंदे पे। तो ये बेस्ट है ये।
बहुत शुक्रिया आप दोनों का, डॉक्टर खिज़रा आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर ज़मीर आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म हुआ। दोनों डॉक्टर साहिबान ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से डिप्रेशन के टॉपिक को डिस्क्राइब किया और बहुत अच्छे अच्छे मशवरे भी दिए और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मुझे नहीं पता थी मुझे भी आज के शो में सीखने को मिली। और उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन जो कि हमें देख रहे हैं उनको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और मैं ये भी उम्मीद करती हूँ कि जो चीज़ें बताई गई हैं, जिस तरह से बताया गया है किस तरह से इस चीज़ को लेकर चलना है, डिप्रेशन से किस तरह से निकलना है और अपनी खुराक का किस तरह से ख्याल रखना है कि डिप्रेशन, टेंशन और एंजाइटी जैसे जो मर्ज़ हैं उनसे दूर रहा जाए। आज का प्रोग्राम जो है वो यहीं पर ख़त्म होता है। मुझे अपनी मेज़बान हमना आशिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।